श्री हर राय जी को दस्तारबंदी। बाबा गुरदित्ता जी की तेरहवें वाले दिन दस्तारबंदी के समय जब आप जी ने के बड़े सुपुत्र धीरमल जी करतारपुर से न आए तो गुरु जी ने अपने संबंधियों और भाई बाना आदि गुरसिखों से सलाह करके बाबा जी के छोटे सुपुत्र श्री हर राय जी को हर प्रकार योग्य जानकर दस्तारबंदी करके गुरदित्ता जी का अधिकारी नियत कर दिया। दिवाली का मेला। कीरतपुर गुरु जी के निवास के कारण बहुत सिख सेवक आप जी के दर्शन करने आते। गुरु जी के दो समय दीवान सजते, कथा कीर्तन, उपदेश, मानसिक भोजन और गुरु का अटूट लंगर बंटता। गुरु जी हर राय को हर समय अपने पास ही रखते और उनके सिर पर पड़ने वाले दायित्व की तैयारी करवाते रहते। दिवाली का मेला भी आ गया, जिसे संगत ने बड़ी धूमधाम से मनाया और यथा योग्य भेंट अर्पण करके गुरु जी की खुशियाँ प्राप्त की। जब दिवाली का मेला करके संगत चली गई तो बाद में कुछ प्रमुख सिख भाई जोध राय और विधि चंद आदि ही रह गए। गुरु जी का सारा कामकाज भाई विधि चंद जी को सौंप दिया, जिसे भाई विधि चंद ने बड़े प्रेम से और श्रद्धा से पूरा किया। श्री हर राय जी का प्रण। एक दिन श्री हरगोबिंद जी बाग की सैर करने अपने साथ श्री हर राय जी को ले गए। श्री हर राय जी गुरु जी के पीछे पीछे जा रहे थे कि श्री हर राय जी के जामे के साथ अटक कर कली का फूल ज़मीन पर गिर गया। गुरु जी ने टूटा हुआ फूल देखकर कहा, अगर जामा लंबा पहनना हो तो संभल कर चलना चाहिए, बेप्रवाह बेप्रवाही करनी अच्छी नहीं होती। गुरु जी से यह बात सुनकर श्री हर राय जी उन्होंने हाथ जोड़कर क्षमा मांगी और आगे से जामा ऊंचा उठाकर रखने का प्रण कर लिया। यह प्रण आप जी ने अपनी आयु पर्यंत निभाया। बाबा आनंद जी को कीरतपुर बुलाना। एक दिन गुरु जी ने भाई गड़िए को एक चिट्ठी बाबा आनंद जी के नाम लिखकर गोइंदवाल भेजा कि आप जी कीरतपुर आकर दर्शन दे दो। गुरु जी की चिट्ठी पढ़कर बाबा आनंद जी पालकी में सवार होकर भाई गड़िए और अपने सेवकों के साथ तैयार होकर कीरतपुर को चल पड़े। बाबा जी जब कीरतपुर के नज़दीक पहुँचे तो गुरु जी आप जी को बड़े आदर के साथ लेने गए। अपने घर लाकर गुरु जी ने बाबा जी का बड़ा सम्मान किया और सेवा करके प्रसन्नता प्राप्त की।
गुरु जी ने बाबा मोहन जी और मोहरी जी के परलोक गमन का बाबा आनंद जी के साथ अफसोस किया और परस्पर प्रेम सत्कार के वचन करके कुछ दिनों के बाद आप जी को पालकी में बैठाकर भाई गड़िए के साथ और सिख सेवक देकर गोइंदवाल भेज दिया। श्री गुरु हर राय जी को गुरु गद्दी का विचार। बाबा रबाबी और मलिक जाति के परलोक सिधार जाने के कुछ समय उपरांत गुरु जी ने अपने शरीर त्यागने का समय नज़दीक अनुभव करके श्री हर राय जी को गुरु गद्दी देने का विचार करके सब दूर नज़दीक के सिख सेवकों को कीरतपुर पहुँचने के लिए पत्र लिखे। गुरु जी के हुक्मनामे को पढ़कर सब गुरु सिख कीरतपुर पहुँच गए। श्री धीरमल का कीरतपुर आना और गुरु बन कर बैठ जाना। संगत का कीरतपुर एकत्र होना सुनकर धीरमल भी अपनी माँ नानकी के अपनी माता के साथ कीरतपुर पहुँच गया। जब उसने देखा कि सारी भेंट गुरु जी को अर्पण हो रही है और हर राय जी की तरफ गुरु जी का मुझसे ज़्यादा ध्यान है, तो वह एक दिन गुरु जी के दीवान में पहुँचने से पहले ही सुंदर जामा पहनकर और सिर के ऊपर कलगी लगाकर गुरु आसन पर बैठ गया। उसका विचार था कि गुरु जी के बड़े पुत्र श्री गुरदित्ता जी का बड़ा पुत्र होने के कारण गुरु गद्दी ऊपर बैठने का हक उसका ही है। हर राय जी तो जो उसके छोटे भाई हैं उनका हक गद्दी पर बैठना नहीं बनता। इसलिए उसने विचार किया कि कि सिख सेवकों के ऊपर अपना प्रभाव डालने का यह अच्छा समय है। धीरमल के इस तरह गुरु बन बैठने से उसके अपने मनसदों की प्रेरणा के साथ अनभिज्ञ सिख आकर गुरु की कार भेंट अर्पण करने लगे और उसका अपना मेवड़ा ही अरदास करने लगा। इस प्रकार धीरमल को सवा पहर तक बहुत चढ़ावा चढ़ गया। तद उपरांत दीवान की समाप्ति करके धीरमल सारा चढ़ावा लेकर अपने डेरे आ गया। जब इस बात का पता गुरु जी को लगा कि धीरमल ने आज संगत से इस तरह बैठकर पूजा करवाई है, तो आप जी ने इस बेनियमी बेनियमी को रोकने के लिए सेवादारों को कहा कि अगर धीरमल फिर गद्दी लगाकर इस तरह बैठे तो उसको वहाँ से उठाकर कीरतपुर से बाहर निकाल दो। इसके पश्चात जब तीसरे पहर धीरमल फिर सवेरे की तरह गद्दी लगाकर बैठ गया तो गुरु जी के सेवादारों ने धीरमल और उसके मनसदों को वहाँ से उठाकर वह उसकी गद्दी उठाकर फेंक दी और सिख सेवादारों ने कहा कि तुम गुरु जी के होते आप ही गुरु बन बैठे हो, यह बहुत बेनियमी और अयोग्य बात है। हमें गुरु जी का हुक्म है कि आप जी को कदाचित इस तरह न करने दिया जाए।
अच्छा यही है कि आप यहाँ से अभी चले जाओ। सेवादारों से यह से इस तरह की कठोर बातें सुनकर धीरमल गुस्से से तैयार होकर करतारपुर को चला गया। श्री हर राय जी को गुरुगद्दी। होलियों की पूर्णिमा के बाद दूसरे दिन गुरुजी ने सेवादारों को आज्ञा दी कि दीवान वाले स्थान पर एक ऊंचा चबूतरा तैयार करके एक बड़े दीवान के लिए दरियां बिछवा दो और ऊपर चंदोए तान दो। तदुपरांत सब संगत को दीवान में बुलाकर बैठा दो। आप जी की आज्ञा के अनुसार जब जब सब कुछ ठीक होकर दीवान सज गया और गुरुजी अपने तीन साहिबजादे श्री सूरतमल जी, अनी राय जी और तेग बहादुर जी और पौत्रे श्री हर राय जी सहित आकर अपने सिंहासन के ऊपर सुशोभित हो गए तो रबाबियों ने कीर्तन करना आरंभ कर दिया और कड़ा प्रसाद की देग तैयार होकर आ गई। कीर्तन की समाप्ति के उपरांत गुरुजी ने अपने आसन से उठकर श्री हर राय जी को अपनी जगह बिठा दिया और पांच पैसे और नारियल आगे रखकर माथा टेका। जब इस बात का पता माता मरवाही जी को लगा तो आप जी ने गुरु जी से कहा कि मेरे पुत्र सूरजमल में क्या दोष है जो आपने उसको छोड़कर गुरुत्व पौत्र को दे दिया है। सूरजमल के प्रति प्रसन्नता। गुरु जी बोले कि चिंता ना करो, इनको कोई परवाह नहीं रहेगी, ये सब कुछ प्राप्त होगा। जब गुरु जी के इन वचनों से माता मरवाही जी को की तसल्ली ना हुई तो गुरु जी ने सूरजमल को बुलाकर पूछा कि तुम गुरु गद्दी लेकर गुरु बनना चाहते हो? तो सूरजमल ने कहा, महाराज मैं गुरु नहीं बनना चाहता, मैं गुरु घर की सिक्खी चाहता हूँ। सूरजमल की इस नम्रता वाली बात को सुनकर गुरु जी ने कहा कि सूरजमल, तुमने सिक्खी मांगकर सब कुछ ले लिया है, तुम शाबाश है, तेरा वंश बहुत बढ़ेगा फूलेगा और गुरु गद्दी भी प्राप्त हो जाएगी। जब यह बात सूरजमल ने अपनी माता को बताई तो मरवाही जी गुरु जी के वचन सुनकर प्रसन्न हो गई और कहा कि इनके किए हुए वचन कभी भी व्यर्थ नहीं जाते। माता जी को वरदान लेना। माता मरवाही जी के पुत्र सूरजमल के प्रति गुरु जी के यह वचन सुनकर श्री गुरु तेग श्री तेग बहादुर जी की माता जी भी अपने मन में सोचने लगी कि मेरे पुत्र का क्या बनेगा। तो दूसरे दिन जब गुरु जी भोजन कर रहे थे तो माता जी ने हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि महाराज, मेरे पुत्र तेग बहादुर की तरफ आपने कोई ध्यान नहीं दिया है, वह संत स्वरूप है, उनका निर्वाह किस तरह होगा, वह कोई धंधा करना भी नहीं जानता। तो माता जी के यह विचार सुनकर गुरु जी ने कहा कि तेग बहादुर जी को समय अनुसार गुरु गद्दी भी प्राप्त हो जाएगी और उससे पहले यह गुरुत्व के बिना ही गुरु समान पूजे जाएंगे। इनका पुत्र बड़ा प्रतापी होगा, देश से जालिम और जुल्म का नाश करेगा, अपना अलग पंथ चलाएगा। यह वचन सुनकर माताजी महाराज को मत्था टेक कर अपने निवास स्थान को चली गई। गुरु जी का स्वर्ग सिधारने जाने का जाने की तैयारी। गुरु जी ने अपने अंतिम समय के लिए एक कमरा तैयार तैयार करवाया और उसका नाम पतालपुरी रख दिया। तदुपरांत अपनी दोनों महिलाओं माता माता जी, माता मरवाही जी और नानकी जी तीनों पुत्रों श्री सूरजमल, अनी राय जी और तेग बहादुर जी पौत्र श्री हर राय जी को मनसदों व सिख सेवकों को अपने पास बिठाकर वचन किया कि अब हमारी स्वर्ग सिधारने की तैयारी है। यह कोई नई बात नहीं है। संसार का प्रवाह नदी की तरह सदा चलता रहता है। यहाँ सब कुछ नाशवान तथा अस्थिर है। प्रभु का हुक्म मानना और उस पर चलना चाहिए, यही ज़रूरी है। श्री हर राय जी के प्रति वचन। फिर आप जी ने हर राय जी को कहा कि तुम गुरु घर की रीति के अनुसार पिछली रात जागकर शौच स्नान करके आत्मज्ञान को हृदय में धारण करके भक्ति मार्ग को ग्रहण करना, शोक का त्याग कर धैर्य रखना और सिखों को उपदेश देकर उनका जीवन सफल करना। अपने बाबा जी के वचन सुनकर श्री हर राय जी ने कहा कि महाराज, देश के तुर्क हमारे शत्रु हैं, उनके पास हुकूमत है, उनके साथ किस तरह का व्यवहार करना चाहिए। गुरु जी ने कहा, तुम कोई चिंता न करो, जो तुम्हारे ऊपर चढ़कर आएगा वह कोहरे के बादल की तरह उड़ जाएगा, तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंच पहुंचा सकेगा। यह वचन सुनकर श्री हर राय जी ने गुरु जी के चरण के चरणों पे माथा टेक कर सुख शांति प्राप्त की। सिखों और परिवार को आज्ञा। तदुपरांत गुरु जी ने भाई भाने को आज्ञा दी कि तुम तुमने अपने पुत्र को श्री हर राय जी की सेवा में रहने देना। जोध राय को कहा कि तुम अपने घर कांगड़ चले जाना और सतनाम का स्मरण करके सुख भोगना और गुरु जी का लंगर जारी रखना। स्वर्ग की ओर ध्यान। इस तरह यथास्थान सबको धैर्य और आदेश देकर गुरुजी ने पातालपुरी नाम के कमरे में घी का दिया जलाकर कुश और नरम बिछौना करवाया और सारी संगत को फिर धैर्य और सांत्वना देकर भाई जोध राय और भाई भाने को कहा कि तुम हमारे इस कमरे का सात दिन पहरा रखना।
तदुपरांत सातवें दिन इसका दरवाज़ा श्री हर राय जी से खुलवाना, पहले कोई निकट आकर विघ्न न डाले, यह वचन करके आप जी ने कमरे के अंदर जाकर अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया और कुश के आसन पर समाधि लगाकर बैठ गए। संगत बाहर बैठकर अखंड कीर्तन करने लगी। सातवें दिन सवा पहर दिन दिन चढ़े। श्री हर राय जी ने अरदास करके दरवाज़ा खोला और गुरु जी के मृत शरीर का को स्नान करवाकर नवीन वस्त्र पहनाकर एक सुंदर विमान में रखकर चंदन व घी चिता के पास ले गए और चिता में रखकर संस्कार कर दिया। तत्पश्चात सब ने सतलुज नदी के में स्नान किया और डेरे आकर कड़ा प्रसाद की देग तैयार करके बांटी।
सतनाम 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 जी। वाहेगुरु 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 जी। सतनाम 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 जी। वाहेगुरु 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 जी। वाहेगुरु वाहेगुरु, तेरा शुक्र है, शुक्र है, शुक्र है तेरा दातिया, तेरा शुक्र है।